Hello students, welcome again to Organise Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे कार्यपत्रक 11 4 class 6 Hindi की ये वर्कशीट है जो कि शिक्षा निदेशालय की तरफ से आप बच्चों के लिए थर्ड नवंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। बच्चों हिंदी की वर्कशीट है और आज आपको दो वर्कशीट करनी है। एक आप हिंदी की वर्कशीट करेंगे और दूसरी आप मैथ्स की वर्कशीट अपनी कॉपी में करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले कार्यपत्रक में हमने पढ़ा कि दोपहर में माँ के सोते ही केशव और श्यामा दोनों चुपचाप कमरे से बाहर निकल आए और अंडों की हिफाजत करने के लिए अपने काम में जुट गए। अब आगे पढ़ेंगे। केशव ने जो ही कार्निस पर हाथ रखा दोनों चिड़िया उड़ गई। तो क्या हुआ बच्चों, जैसे ही केशव ने कार्निस पर हाथ रखा दोनों चिड़िया क्या हुई, एकदम से उड़ गई। केशव ने देखा कार्निस पर थोड़े तिनके बिछे हुए हैं और उन पर तीन अंडे पड़े हैं। जैसे घोंसले उसने पेड़ों पर देखे थे वैसा कोई घोंसला वहां पर नहीं था। श्यामा ने नीचे से पूछा कि बच-, क्या बच्चे हैं भैया? केशव, तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। श्यामा, जरा हमें दिखा दो भैया कितने बड़े हैं। तो श्यामा को बड़ी क्यूरियोसिटी हो रही है बच्चों यहाँ पे कि वो जानना चाहती है कि कितने बच्चे हैं और कितने अंडे हैं, ठीक है, किस तरह से हैं, कितने बड़े हैं। केशव, दिखा दूंगा, पहले जरा चिथड़े ले आ। चिथड़े क्या होता है, जो वेस्ट कपड़े होते हैं उनको चिथड़े बोलते हैं। आ नीचे बिछा दूं, बेचारे अंडे तिनकों पर पड़े हैं। श्यामा दौड़कर अपनी पुरानी धोती फाड़ कर एक टुकड़ा लेकर आती है। केशव ने टुक-, झुककर जो है कपड़ा ले लिया और उसकी कई तह करके उसकी एक गद्दी बनाई और उसे तिनकों पर बिछाकर तीनों अंडे धीरे से उसके ऊपर रख दिए। श्यामा ने फिर कहा, हमको भी दिखा दो भैया। केशव, दिखा दूंगा, पहले जरा वह टोकरी तो दे दो, ऊपर छाया कर दूं। श्यामा ने टोकरी नीचे से थमा दी और बोली, अब तुम उतर आओ, मैं भी तो देखूं। केशव ने टोकरी को एक टहनी से टिका कर कहा, जा दाना और पानी की प्याली ले आ, मैं उतर आऊं तो तुझे दिखा दूंगा। श्यामा प्याली भी ले आई और चावल भी ले आई। केशव ने टोकरी के नीचे दोनों चीजें रख दी। अब आहिस्ता से उतर आया। श्यामा ने गिड़गिड़ाकर कहा, अब हमको भी चढ़ा दो भैया। यानी श्यामा यहाँ पर केशव को बार बार जिद कर रही है कि मुझे भी ऊपर चढ़ा दो ताकि वो भी जो है कार्निस पर रखे हुए अंडों को देख सके। केशव, तू गिर पड़ेगी। श्यामा, न गिरूंगी भैया, तुम नीचे से पकड़े रहना। केशव, ना भैया, कहीं तू गिर पड़ी तो मम्मा जी मेरी चटनी ही कर डालेंगी। तो यहाँ पर केशव जो है वो यहाँ पर उसको ऊपर जो है नहीं चढ़ाता। क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ पर वो जो है एक तरह से डर रहा है कि अगर वो गिर गई और अम्मा को पता चल गया तो वो बहुत मारेंगी, कहेंगी कि तूने ही चढ़ाया था। क्या करेगी देखकर। अब अंडे बड़े आराम से हैं, जब बच्चे निकलेंगे तो उनको हम पालेंगे। ठीक है।
तो बच्चों अब यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, साथ साथ क्वेश्चंस के आंसर भी हम डिस्कस करेंगे। तो गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न क्या है? आपके अनुसार केशव ने श्यामा को अंडे क्यों नहीं दिखाए? तो केशव ने अंडे क्यों नहीं दिखाए, इसका आंसर बेटे आप लिखेंगे, केशव को लगा कि अगर श्यामा ऊपर चढ़ी तो वह गिर सकती है और अगर वह गिर गई तो अम्मा उसकी चटनी ही कर डालेंगी, इसलिए डर के कारण उसने श्यामा को अंडे देखने के लिए ऊपर नहीं चढ़ाया। दूसरा क्वेश्चन क्या है? प्रश्न दो है, केशव ने जो ही कार्निश पर हाथ रखा दोनों चिड़िया उड़ गई, ऐसा क्यों हुआ? अपने मित्र से बातचीत करके लिखिए। तो बच्चों द्वारा अंडों के छेड़े जाने से शायद चिड़िया परेशान हो गई होंगी और उन्हें लगा कि अब हमारे लिए सुरक्षित नहीं है, ठीक है, कि अब यह जगह हमारे लिए सुरक्षित नहीं है, इसलिए चिड़िया वहां से उड़ गई और किसी सुरक्षित जगह पर उन्होंने अपना घोंसला बना लिया होगा। प्रश्न तीन देखिए, कार्यपत्रक में दिए गए चित्र को देखकर आपके मन में चिड़िया के प्रति जो विचार आ रहे हैं उन्हें लिखिए। तो ये कार्यपत्रक में चित्र है, इसमें ये जो चित्र है इसको देखकर आपके मन में क्या विचार आ रहे हैं आपको बच्चों वो यहाँ पर लिखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो है उदाहरण के लिए लिखा गया है, आप इसको भी लिख सकते हो और आपके मन में जो आता है वो भी आप अपने विचार यहाँ पर लिख सकते हो। कार्यपत्रक में दिए गए चित्र को देखकर ऐसा लग रहा है मानो कि दोनों आपस में बातें कर रहे हैं कि अब हम यहाँ पर सुरक्षित नहीं हैं, इसलिए हमें यह जगह छोड़कर कहीं दूर चले जाना चाहिए। इन बच्चों ने हमारे अंडों को भी छेड़ दिया है जो अब हमारे लिए गंदे हो गए हैं। तो ऐसा जो है मन में विचार आता है उनको देखकर। प्रश्न चार क्या है? अंडों की सुरक्षा के लिए केशव ने क्या-क्या किया? तो अंडों की सुरक्षा के लिए केशव ने क्या-क्या किया आप सभी बच्चे जानते हैं। अंडों की सुरक्षा के लिए केशव ने कपड़े की गद्दी बिछाई और अंडों को उनके ऊपर रख दिया और टोकरी उनके ऊपर रखी ताकि वो धूप से बच सकें। प्रश्न पांच, केशव ने श्यामा से चिथड़े, टोकरी और दाना पानी मंगाकर कार्निश पर क्यों रखे थे? तो बच्चों चिड़िया के अंडे घोंसले में नहीं, कार्निश पर कुछ तिनकों पर रखे हुए थे। केशव ने श्यामा से चिथड़े मंगवाकर उनकी गद्दी बनाई और अंडों के नीचे रख दिया। उसने टोकरी को टहनी से टिकाकर अंडों के ऊपर छाया कर दी। चिड़िया को अपने बच्चों के लिए दाना लाने दूर ना जाना पड़े, इसके लिए उसने दाना पानी मंगाकर कार्निश पर ही रख दिया। तो ये जो है इंतजाम उन्होंने जो चिड़िया थी और उनके बच्चे थे उनके लिए किया। तो ये थी बच्चों आपकी आज की हिंदी की वर्कशीट। आई होप बेटा आपको वर्कशीट क्लियर है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thanks for watching. Have a nice day.